तो राम राम भाई सारे ने, क्या हाल है प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है MM Maths पर, हमारे इस प्यारे से फैमिली पर जो कि अब काफ़ी बड़ी हो चुकी है। तो उम्मीद है कि आप सब लोग अपनी neet की प्रिपरेशन में बहुत आगे तक पहुंच चुके हो। ये जो वीडियो series में लेके आ रहा हूँ जो कि मास्टर रिवीजन series एक तरह की आपके लिए, जिसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक अपन डिस्कस कर रहे हैं हर चैप्टर वाइज। तो आज अपन Breathing और एक्सचेंज के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम क्या है, अपने अपन देखेंगे, अपनी सारी कैपेसिटीज़ देखेंगे और मैकेनिज्म ऑफ Breathing देखेंगे कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन के अंदर क्या फंक्शन एक्चुअली में है, जिसके अंदर आप काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि, अ, external इंटरकॉस्टल मसल्स कौन सी है, इंटरनल इंटरकॉस्टल मसल क्या है, डायफ्राम कैसे फंक्शन कर रहा है, वॉल्यूम कैसे इंक्रीज हो रहा है और उसके कारण से कैसे एयर इंटेक कर रही है और एक्सपायरेशन हो रहा है। ठीक है, तो एक बार अपन देख लेते हैं इस मैकेनिज्म को, क्या देखेंगे, इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन। फटाफट समझते हैं कि इंस्पायरेशन क्या चीज़ होती है। इंस्पायरेशन का मतलब क्या होता है? इंस्पायरेशन का मतलब हो गया अपने एयर का इंटेक, एयर जो है हम जो भी अपन जो ऑक्सीजन लेना चाह रहे हैं वो उसका क्या होना, इंटेक होना, और एक्सपायरेशन यानी कि जो भी हमारे अंदर, अ, अपनी एल्वोलाइज के अंदर जो भी अपने एयर बैग्स हैं उसके अंदर जो सी ओ टू जो हमारे लिए टॉक्सिक है उसको क्या करना, बाहर फेंकना, वो हो गया अपना एक्सपायरेशन। जो भी हमारी अपने क्या कहते हैं एटमॉस्फेयर को अपनी एयर देना, वो क्या होगा एक्सपायरेशन। और एटमॉस्फेयर से क्या लेना, अपनी, अ, जो काम की चीज़ है ऑक्सीजन को लेना, एयर को अंदर लेना, वो क्या है इंस्पायरेशन कहलाता है। सबसे पहले अपन इंस्पायरेशन को देख लेते हैं, यानी कि तो इंस्पायरेशन जब भी क्या होती है, एटमॉस्फेयर की जो एयर है उसको क्या लेना, इंटेक करना, उसको क्या कहलाता है अपना, इसका कोई रंग थोड़ा अच्छा सा कर देते हैं, गुलाबी साड़ी वाला क्या करें, कौन सा लें, कंफ्यूज हो गया मैं, ये, ये, ये ले लेते हैं, रेडिश हल्का मैरून ले लेते हैं। ठीक है सर। अब देखो इंस्पायरेशन के अंदर क्या है कि इंस्पायरेशन के अंदर क्या होगा कि हमेशा जो है एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा, इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर, यानी कि अपना जो लंग्स है, जो आपको लंग्स दिख रहे हैं, इसका जो इन फेफड़ों के अंदर जो भी ये जो रिबकेज है, इस रिबकेज के अंदर जो फेफड़े हैं उसको जो पल्मोनरी सिस्टम है एक्चुअली में, उसके अंदर जो भी प्रेशर है वो कौन सा प्रेशर है, इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है। एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, मैं तुमको एक कॉन्सेप्ट बता देता हूँ, यहाँ पर कॉन्सेप्ट बता देता हूँ इंट्रा पल्मोनरी का। देखो ये क्या है अपना स्टर्नम हो गया, ये मैंने स्टर्नम बनाया और यहाँ से मैंने एक रफली डायग्राम बना रहा हूँ किसका, मैं ये मीडिया इंटरनम स्पेस मैंने छोड़ दी, इसके अंदर अपना क्या है, हार्ट है। ये समोसा बनाया सर, नहीं बेटे, देखो यहाँ पर रिबकेज है, रिबकेज के अंदर वाला जो सिस्टम है अपना पल्मोनरी सिस्टम है। इस पल्मोनरी सिस्टम की बात करें, इसकी बात करें तो इसके अंदर ये जो अपना क्या हो गया, इसकी एक लेयर ले लेते हैं अपन, गुलाबी साड़ी, ये ले, ये ले, ये ले, इसको थोड़ा पतला तो करो सर। ये मैंने क्या बना दी, इसकी मेम्ब्रेन बना दी। किसकी मेम्ब्रेन बनाई मैंने, ये जो मेम्ब्रेन बना रहा हूँ मैं फेफड़े के ऊपर, ये फेफड़ों के ऊपर जो मैंने मेम्ब्रेन बनाई है ये मेरी पल्मोनरी मेम्ब्रेन है, और इसके अंदर कौन सा प्लूरल फ्लूइड है, कौन सा फ्लूइड है, फ्लूइड है प्यूलर वॉटेवर, तुमको पता है कौन सा फ्लूइड है, जो कि इसको, इसको क्या कहते हैं, फ्रिक्शन से बचाता है, बाहर की जितने भी, अ, एकदम से जो झटके लगेंगे उसको ये फ्लूइड जो है बचाएगा। बड़े जितने भी ऑर्गन है हमारी बॉडी के अंदर, चाहे ब्रेन हो चाहे फेफड़े हो, उन सभी के ऊपर डबल लेयर होता है, उस लिक्विड होता है उस, और उस डबल लेयर के अंदर क्या होता है, इनका एक लिक्विड होता है।
तो इस फेफड़े के अंदर जो प्रेशर बन रहा है, यहाँ वाला जो प्रेशर है, ये इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर ये है, ना कि ये वाला प्रेशर। ये हमेशा नेगेटिव होता है किसके कंपेयर में, ये जो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है ये अंदर वाला, इसके कंपेयर में ये जो ये फ्लूइड है अपना प्लूरल फ्लूइड है जो भी है, ये जो फ्लूइड है इसका जो प्रेशर होता है इसके कंपेयर में नेगेटिव होता है। सर ये पॉजिटिव कर दूं तो, तो बेटे ये अगर पॉजिटिव हो गया तो यहाँ प्रेशर डालेगा, यहाँ प्रेशर डालेगा तो हमारे लंग्स क्या हो जाएंगे, हमारे लंग्स कोलैप्स हो जाएंगे, हमारे लंग्स कोलैप्स हो जाएंगे ना। का बिटवा, अरे का रे, समझ में आया ना तेरे को? हाँ सर ठीक है, हमको समझ में आया, हमको समझ में आ गया सर। ये हम वापस कर लेते हैं, अच्छा सा कलर अपना था, यही था कलर, ठीक है। तो ये क्या हुआ अपना इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर आपको समझ में आ चुका है, जो कि मेम्ब्रेन वाला नहीं है, एक्चुअल में फेफड़े के अंदर वाला जो प्रेशर है वो इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर है अपना, ठीक है। ये पहले वाला कलर अच्छा लगा था यार मेरे को, कहाँ किया था मैंने, ये यहाँ किया था कुछ, अब सही है, हाँ वही है। तो थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होगा, जब ज़्यादा होगा, यानी बाहर का प्रेशर ज़्यादा होगा और अंदर का जो अपने ये फेफड़ों के अंदर का जो प्रेशर है वो कम हो, तो ऑब्वियस सी बात है जब प्रेशर हमेशा, अ, ज़्यादा से कम की ओर फ्लो करेगा पानी की तरह, तो बाहर प्रेशर ज़्यादा है, यहाँ अंदर क्या है, प्रेशर क्या है, कम है, इंट्रापल्मोनरी प्रेशर कम है, तो ऑब्वियस सी बात है अंदर की जो बाहर की वायु अपनी एयर है वो अपने आप अंदर की ओर इंटेक करने लगेगी, इंस्पायर करने लगेगी, तो उससे क्या होगा, इंस्पायरेशन हो जाएगा। अब सर हम क्या सारे दिन फेफड़े फूले हुए रहते हैं, ये, ये मैकेनिज्म हो कैसे रहा है, आपने इसकी एनाटॉमी बता दी, इसकी फिजियोलॉजी तो बताओ, इसकी फिजियोलॉजी बताओ। तो यहाँ इसको ऊपर करके आपको मैं इसकी, अ, फिजियोलॉजी बताता हूँ। देखो यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, कॉन्ट्रैक्शन। किसका कॉन्ट्रैक्शन होगा इंस्पायरेशन के अंदर, हमारी जो भी इंटरकॉस्टल मसल्स है, सबसे पहले क्या होगा, अपना जो डायाफ्राम ये आपको दिखता है, ये वाला जो डायाफ्राम दिख रहा है, इस, इस, इस डायग्राम के अंदर जो डायाफ्राम दिख रहा है, आपके एनसीईआरटी खोल के देखो तो ये जो मसल्स है कुछ जो कि इस डॉन शेप है, एक तरीके से डी शेप में बनी हुई है, ये अपनी रिलैक्स स्टेट में है। और जब इंस्पायरेशन करना होगा तो ये थोड़ी इस स्टेप से, इस स्टेप से जैसे कि डायफ्राम होता है, थोड़ा सा नीचे की ओर क्या करेगा, ये फ्लैप करेगा और ये थोड़ा इस तरीके से हो जाएगा, फ्लैट होने की कोशिश करेगा। फ्लैट होने की कोशिश करेगा मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, ये कौन अपना डायफ्राम क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। किस एक्सिस में, ये एंड्रोपोस्चर एक्सिस, ये वाली जो एक्सिस है अपनी सीधी, इस एक्सिस में सीधा होने की कोशिश कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट, इसकी मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी, रिलैक्स पहले था ये इस तरीके से, अब ये थोड़ा सीधा हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये जो पोस्चर था अपना, ये एंटीरियर पोस्चर अपना जो था, इसका वॉल्यूम बढ़ गया है, यानी ये वाला जो लंबाई वाला है लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन का जो, अ, क्या कहते हैं वॉल्यूम है वो बढ़ चुका है, ठीक है सर। अब जो है अपना आई ई, अ, sorry E I C M whatever, यानी कि जो भी है डोर्सो वेंट्रल एक्सिस जो अपनी है ना, डोर्सो वेंट्रल एक्सिस है, ये जो भी है अपने क्या बोलते हैं इसको, इसका फुल फॉर्म क्या था या इसका फुल फॉर्म व्हाटएवर जो भी था, डोर्सो वेंट्रल के मतलब डोर्सो यानी कि अपना जो पीछे वाला जो शेप है, यानी कि यहाँ का जो पीछे वाला शेप है। अब मैं अगर बात करूँ बॉडी के पोस्चर की तो डायफ्राम के ऊपर जो है थोरेसिक कैविटी कहलाती है और नीचे वाली एब्डोमिनल कैविटी कहलाती है। उसी प्रकार से इस तरीके से लॉन्गिट्यूडनल देखें बॉडी की पोस्चर को तो पीछे वाला जो वर्टिब्रा हिस्सा है उसको क्या बोलते हैं अपन, उसको बोलते हैं डोर्सल पार्ट। और जो स्टर्नम अपना जो आगे वाली हड्डी है, ये वाला पार्ट कौन सा है अपना, ये वाला अपना वेंट्रल पार्ट है, पीछे वाला डोर्सल और वेंट्रल। तो ये डोर्सो वेंट्रल जो एक्सिस है ये कौन बढ़ाएगा अपना इंटीरियर, इसका <clears throat> अपनी इंटीरियर कॉस्टल जो मसल्स है, ये वाली इसका फुल फॉर्म है इंटीरियर कॉस्टल मसल्स जो है अपनी, ये क्या करेगी, ये जब कॉन्टैक्ट करेगी, इंटीरियर कॉस्टल मसल कौन सी होगी सर? सर इसको थोड़ा रेड करके बताओ हमको, ये देखो रेड, ये देखो ये जो मसल्स दिख रही है तुमको, ये वाली जो मसल है इन रिब केज के बीच में जो मसल्स होगी, ये, ये ई आई सी एम यानी इंटीरियर कॉस्टल जो मसल्स है अपनी, ठीक है, वो क्या करेगी, कॉन्ट्रैक्ट करेगी, यानी कि अपने रिलैक्स स्टेज से थोड़ी ऊपर उठेगी। उससे क्या होगा अपना ये जो वेंट्रल और डोर्सल वाला एक्सिस है अपना, ये वाला लॉन्गिट्यूडनल, ये भी क्या हो जाएगा, थोड़ा वॉल्यूम बढ़ जाएगा। पहला वॉल्यूम किसने बढ़ाया अपना, डायफ्राम ने बढ़ाया, फिर अपने इंटरकोस्टल जो मसल्स है उसने वॉल्यूम बढ़ाया इस तरीके से, ये वाला इस मसल्स ने बढ़ाया, ये वाला वॉल्यूम किसने बढ़ाया, डायफ्राम ने बढ़ाया। तो कुल मिला के अपना वॉल्यूम बढ़ गया पहले के कंपेयर में। जब वॉल्यूम बढ़ गया तो पहले के कंपेयर में एटमॉस्फेयर से क्या हो गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है ऑब्वियस सी बात है अपने क्या हो गया, ज़्यादा हो गया। किससे, इंट्रापल्मोनरी प्रेशर से, क्योंकि हमारा वॉल्यूम बढ़ चुका है। जब वॉल्यूम बढ़ेगा ऑब्वियस सी बात है कि प्रेशर कम हो जाएगा। अब मैं अगर मान लो पाँच एम एम का प्रेशर किसी बक्से में डालूं, एम एम एच जी पर प्रेशर डालूं, ठीक है, छोटा सा जो है बक्सा लूँ उसमें डालूं, और वही प्रेशर में उतना ही प्रेशर किसी बड़े बक्से में डालूं, तो ऑब्वियस सी बात है कि प्रेशर कम लगेगा वहाँ पर। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वॉल्यूम ज़्यादा है। तो वॉल्यूम हमने इंक्रीज कर दिया, कैसे, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ इन मसल्स की कॉन्ट्रैक्शन हमने वॉल्यूम बढ़ा दिया, तो वॉल्यूम बढ़ते क्या हो गया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पहले के कंपेयर में बढ़ गया, किससे, अपना इंट्रापल्मोनरी प्रेशर से बाहर का जो प्रेशर है एटमॉस्फेयर का वो बढ़ गया, और अपने आप एयर क्या होगी, इंटर जो है अंदर आनी स्टार्ट हो जाएगी। वेरी गुड, ठीक है सर। दूसरा मैंने लिखा है एक्सपायरेशन की बाहर छोड़ना हो तो क्या करेंगे भैया, बाहर छोड़ेंगे तो रिलैक्स पोजीशन में जो भी अपने मसल डायफ्राम थी वो वापस रिलैक्स पोजीशन में आ जाएगा, अपनी फ्लैट से डॉम शेप में आ जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट से रिलैक्स पोजीशन में आ जाएगा। अपनी जो इंटरकॉस्टल मसल्स थी जिसको मैंने क्या कहा था तुमको, E I C M, external intercostal muscle, external intercostal muscles, यानी कि जो रिब्स के बीच में लगी हुई होती है, ठीक है। उससे क्या होगा, अपना इंट्रापल्मोनरी प्रेशर जो है वापस बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि सारा जो वॉल्यूम था वो पहले कंपेयर में कम हो चुका है और एयर अभी तक वहीं पे है और एयर वहाँ पे आ चुकी, तो प्रेशर बढ़ चुका है एटमॉस्फेयर के कंपेयर में। तो ऑब्वियस सी बात है कि अपन क्या करेंगे, जो भी प्रेशर है वो बाहर की ओर छोड़ना स्टार्ट कर देंगे। एयर अपने आप क्या होगी, एल्वोलर एयर जो भी अपनी एल्वोलाइज के अंदर जो भी एयर है वो अपने आप रिलीज हो जाएगी आउट, बाहर की ओर, जो एक्सपायरेशन हो जाएगा, ठीक है।
इस मैकेनिज्म को आप एनसीईआरटी के अंदर भी समझ सकते हैं, इस मैकेनिज्म को आप एनसीईआरटी के अंदर भी समझ सकते हैं, ठीक है। एक बार देखते हैं अपन इसको क्या लिखा है, मैकेनिज्म ऑफ Breathing अगर पढ़ना स्टार्ट करें तो इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन, ठीक है, ये सारे वर्ड्स मीनिंग आपके मैंने कवर कर चुका हूँ, ठीक है। एक बार एनसीईआरटी को, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूँ एनसीईआरटी लेकर बैठना है अपन को, pressure within the lungs whatever, ये सारी की सारी इंट्रापल्मोनरी प्रेशर, ठीक है, एक्सपायरेशन, ये सारे वर्ड मीनिंग मैं आपके क्लियर कर चुका हूँ आई होप, ठीक है। हाँ, intercostal between the ribs and generation जो भी है, थोरेसिक चैम्बर क्या होता है आपको मैंने अभी बताया है, ठीक है। यानी कि आपकी एनसीईआरटी पढ़ने की हैबिट मेरे हिसाब से पढ़ चुकी होगी। अब ये जो एनसीईआरटी का डायग्राम है ये देखना स्टार्ट करो। यहाँ पे आप पढ़ो, देखो स्टर्नम, स्टर्नम मैंने आपको बताया कि ये वाला जो है, ये वाली जो हड्डी है जहाँ पर रिब्स जितनी भी अपनी आके जुड़ रही है, जितनी भी अपना रिब केस आके जुड़ रहा है, वो अपनी हड्डी क्या है, स्टर्नम कहलाती है, ठीक है। इसको थोड़ा पतला कर देता ताकि आपको ये दिखाई दे अच्छे से, ठीक है। Causing increase of volume of thoracic chamber, dorso ventral axis आपको पता लग चुका है कि क्या है, ठीक है। उसके बाद ये सारी चैम्बर, इंट्रापल्मोनरी प्रेशर, ये सारी वर्ड मीनिंग आप कवर कर चुका हूँ। आई होप जब भी आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको एक एक लाइन ये लेक्चर देखने के बाद एनसीईआरटी की एकदम क्लियर दिखेगी। उसके बाद कुछ बातें, ये स्पायरोमीटर, स्पायरोमीटर क्या होता है, ये जितनी भी वॉल्यूम्स बात करेंगे अपन, जितनी एयर इंटेक कर रही है, कितनी एयर बाहर जा रही है, इसको क्या करना है, मेजर करने का काम कौन करता है, स्पायरोमीटर। एक, एक क्या है, एक प्रकार का डिवाइस है जिसको स्पायरोमीटर बोलते हैं, एग्जाम में आएगा, याद रखना। दूसरी क्या चीज़ें होती है, हाँ दूसरी एक और चीज़ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, वो इंपॉर्टेंट चीज़ ये वाली है अपनी कि जो है 12 से 16 बार क्या करता है अपन नॉर्मली ब्रीथ करते हैं, यानी कि 12 से 16 बार अपन क्या करते हैं, सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, एक, एक, एक ब्रीथ करते हैं। जैसे एक मैंने सांस ली, छोड़ी, एक ब्रीथ, ऐसी मैं 12 से 16 बार लगभग करूंगा, ठीक है। एक हेल्दी ह्यूमन के अंदर 12 से 16 बार क्या होगा, टाइम्स पर मिनट, एक मिनट में, एक मिनट में 12 से 16 बार क्या करेंगे अपन, ब्रीथ लेंगे, यानी सांस को लेंगा छोड़ेंगा, लेंगा छोड़ेंगा, ठीक है। तो हमने इंपॉर्टेंट डिस्कस कर चुके हैं। इस दो डायग्राम को वापस आप एक बार देखेंगे कि पहले जो फर्स्ट दे रखा वो इंस्पायरेशन का दे रखा है, इंस्पायरेशन मतलब कि सारी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेगी, वॉल्यूम बढ़ेगा कॉन्ट्रैक्शन से, और उसके बाद वापस एयर इंटेक करेगी, यहाँ पे अंदर की ओर आ रही है, देखो ध्यान से, यहाँ पे एयर जो है बाहर की ओर जा रही है, देखो क्यों, क्योंकि वापस मसल रिलैक्स हो चुकी है, वॉल्यूम डिक्रीज हो चुका है। ग्रेट, नेक्स्ट अपन पढ़ने वाले हैं क्या पर, क्या पढ़ेंगे नेक्स्ट भैया अपन, नेक्स्ट पढ़ेंगे अपन रेस्पिरेटरी जितनी भी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटी उनको पढ़ लेते हैं एक बार, फिर एनसीईआरटी पे आएंगे वापस, ठीक है। रेस्पिरेटरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटी कौन सी कौन सी है, टाइडल वॉल्यूम में अपने पास इंस्पिरेटरी रिजर्व, पेन अच्छा करो ना सर, पेन अच्छा करो, पेन शानदार होना चाहिए, गुलाबी रंग नहीं, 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 रेडिश वट एवर। तो ये वाला ई आर भी देखना, आर भी देखना है अपन को, देखना है, अ, कैपेसिटी देखनी है, ठीक है, ई सी देखना है, एफ आर सी देखना है, विटल कैपेसिटी देखनी है, टोटल लंग कैपेसिटी देखनी है, फंक्शनल रेजिडुअल वॉल्यूम है, विटल कैपेसिटी है, ठीक है, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी है, इंस्पिरेटरी कैपेसिटी है, उसके बाद ये रेजिडुअल वॉल्यूम है, यहाँ पर इंस्प-, ये एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है, इंस्पिरेटरी इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है और टाइडल वॉल्यूम है। देखो इन कैपेसिटीज के अंदर बहुत सारा कंफ्यूजन होता है, मैं आपको क्लियर करता हूँ, सिंपल सी बात है। देखो सबसे पहले क्या लिखा है, टाइडल वॉल्यूम लिखा है। टाइडल वॉल्यूम का मतलब, टाइडल वॉल्यूम का मतलब क्या है? टाइडल वॉल्यूम का मतलब है, देखो यहाँ पे देखो, इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान से देखेंगे आप, मैं आपको बड़ा कर रहा हूँ, देखो आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, नहीं दिखाई दे रहा तो एक बार क्या करिए, अपनी एनसीईआरटी लेकर बैठिए, ठीक है। तो देखो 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 ध्यान से, यहाँ क्या लिखा टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम का मतलब क्या है भैया? टाइडल वॉल्यूम का मतलब है कि जितनी भी आप नॉर्मल इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन कर रहे हैं, जैसे मैंने इंस्पायर इंस्पायर किया नॉर्मल, नॉर्मल स्टेट में, कोई मैं भाग दौड़ नहीं कर रहा हूँ, आपने आराम सोफा पे बैठा हूँ मैं, और नॉर्मल जो मैंने इंस्पायर किया है वो मैं लगभग 500 सौ एम एल करता हूँ। कितनी? 500 एम एल मैं क्या लेता हूँ, एयर को इंटेक करता हूँ और 500 एम एल ही मैं बाहर छोड़ता हूँ। तो क्या लिखा है यहाँ पर, वॉल्यूम ऑफ एयर इंस्पायर्ड और expired during a normal respiration क्या कहलाता है अपना, टाइडल वॉल्यूम कहलाता है, जो कि कितना होता है, 500 एम एल के आसपास होता है, ठीक है। ठीक है सर, हमको आगे समझ में। और पर मिनट अगर इसको आप करोगे, क्योंकि मुझे पता है कि 500 अगर मैंने एक ब्रीथ ली है, एक ब्रीथ में 500 एम एल अंदर बाहर किया है, ठीक है, तो मैं एक मिनट के अंदर कितना करूंगा, कितना एम एल हो जाएगा? क्यों सर, अभी आपने बताया था कि बारह सोलह बार करेंगे तो इंटू कर देना, तो 6000 से 8000 बार ये आ जाएगी। ये तो कुछ नहीं, ये तो आप इंटू कर देना किससे, कि एक ब्रीथ इतनी बार होती है तो एक मिनट में कितनी होगी, एक मिनट में बारह सोलह बार होती है तो इंटू कर देना, वो आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। मेनली हमको इसका फंक्शन समझना है, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम समझ में आ गया कि क्या होता है, ठीक है। टाइडल वॉल्यूम आपको समझ में आ चुका है। नेक्स्ट अपने पास कौन सा है, ई आर वी। क्या लिखा मैंने, I R V, inspiratory reserve volume. कौन सा वॉल्यूम, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब यह है कि टाइडल वॉल्यूम आपने अंदर लिया पहले 500 एम एल, अगर मैं इंस्पायरेशन की बात कर रहा हूँ, टाइडल वॉल्यूम मैंने 500 एम एल मैंने अंदर लिया नॉर्मल रेस्पिरेशन के वक्त, इंस्पायर किया, उसके अलावा मैं फोर्स लगा करके, अपने कोरोना के कारण फेफड़े थोड़े गल चुके हैं <laughs> तो इस कारण से थोड़ा कम कैपेसिटी है, तो मैंने क्या कहा कि मैंने टाइडल वॉल्यूम के अलावा 500 के अलावा और मैं फोर्स लगा करके अपनी मसल्स को और ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट करके मैं और कितनी एयर को इंटेक कर सकता हूँ, फोर्सफुल इंस्पायरेशन कितना होगा, वो कहलाएगा अपना इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। देखो पढ़ते हैं इसको एनसीईआरटी के अंदर, एनसीईआरटी के अंदर पढ़े, ये देखो क्या लिखा है यहाँ पर, inspiratory reserve volume, additional volume of air, additional volume of air कहाँ गया, हाँ, of air a person can inspire by a forceful inspiration. Force लगा करके मैं और कितनी एक्स्ट्रा एयर को अंदर, अंदर ले सकता हूँ, लगभग ढाई हज़ार से तीन हज़ार एम एल तक मैं और ले सकता हूँ। यानी टाइडल तो ले ली मैंने, उसके अलावा ढाई हज़ार से तीन हज़ार और फोर्स लगा के और एयर को इंटेक कर सकता हूँ, ठीक है सर। और बताओ, और है अपना expiratory E R V, expiratory reserve volume. कौन सी वॉल्यूम, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, यानी कि क्या हो जाएगा, सिंपल सी बात है कि मैं नॉर्मली टाइडल वॉल्यूम कितनी बाहर छोड़ सकता हूँ, नॉर्मली कितनी एक्सपायर कर सकता हूँ सर, 500 एम एल एक्सपायर कर सकते हो। फोर्स लगा करके और कितनी कर सकता हूँ मैं, फोर्स लगा करके मैं कितनी कर सकता हूँ, हज़ार से लगा करके ग्यारह सौ एम एल, यही अपनी एनसीईआरटी में लिखा है, ठीक है। उसके बाद सर ये क्या है, रेजिडुअल वॉल्यूम। रेजिडुअल वॉल्यूम का मतलब होता है कि आप कितनी भी फोर्स लगाकर एयर को बाहर छोड़ दो, कम से कम, कम से कम ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल, ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल अंदर रहेगी। ये अगर आप एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम और टाइडल वॉल्यूम बाहर छोड़ भी दो तो मिनिमम अपने जो फेफड़े हैं उन पल्मोनरी सिस्टम के अंदर कम से कम आरवी बचा रहेगा, रेजिडल वॉल्यूम बची रहेगी। कितनी होती है रेजिडल वॉल्यूम? ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल के आसपास होती है, ठीक है। इसको आप एनसीईआरटी में पढ़ भी सकते हो। नेक्स्ट क्या दे रखा है अपन को, नेक्स्ट देखते हैं अपनी ऑल कैपेसिटीज दे रखी है अपन को। रेजिडल वॉल्यूम आपको समझ में आ चुका है, ये रहा रेजिडल वॉल्यूम आपको समझ में आ गया क्या होता है। उसके बाद क्या बात करेंगे अपन, जितने भी कैपेसिटीज है, रेजिडल वॉल्यूम हो गया, इसके बाद अपने पास क्या है, कैपेसिटीज है। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी क्या होती है। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी मतलब कितनी टोटल एयर आप इंटेक कर सकते हो। सर एक तो हम टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल कर सकते हैं, इंटेक कर सकते हैं, और उसके अलावा फोर्स लगाकर ढाई हज़ार से तीन हज़ार और इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम भी इंटेक कर सकते हैं। मतलब कि इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कितनी हो गई, कितनी हो जाएगी, लगभग देख लो, tidal volume plus I R V. Expiratory, uh, capacity, not expiratory reserve volume कितनी होती है, वो तो होती है ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल। एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कितनी हो जाएगी सर, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी यानी कि बाहर छोड़ने की कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, एक तो हम पाँच सौ तो टाइडल वॉल्यूम छोड़ते ही हैं, उसके अलावा फोर्स लगा करके और कितनी कर सकते हैं, वो I R V होती है, यानी कि TV plus E R V, TV plus कौन सा लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, देखो एनसीईआरटी के अंदर लिख रखा है, इसके अंदर TV plus I R V, TV plus E R V, मतलब कि एक नॉर्मल और दूसरा जो फोर्सिबल है, तो इसकी कैपेसिटी आ जाएगी कि टाइडल वॉल्यूम के अलावा और कितनी कर सकते हैं, तो वो था अपना एक्सपिरेटरी, अ, रिजर्व वॉल्यूम था, उसको भी अपन बाहर छोड़ सकते हैं, तो ये दोनों मिलाकर क्या हो जाएगी, इसकी कैपेसिटी हो जाएगी, ठीक है, इसको आपको समझ में आ रहा है। उसके बाद देखो अपने F R C, functional residual volume, क्या लिखा मैंने, एफ आर सी, कौन सा है एफ आर सी, यानी कि फंक्शनल रेजिडल वॉल्यूम। इसका मतलब क्या होगा कि volume of air that will be remain in lungs after a normal normal expiration. ये एक्सपायरेटरी रिजर्व, ये फंक्शनल रेजिडल वॉल्यूम का मतलब क्या हो जाएगा, एफ आर सी का मतलब क्या होगा कि नॉर्मल एक्सपायरेशन करने के बाद, नॉर्मल एक्सपायरेशन का मतलब कि टाइडल वॉल्यूम को बाहर निकालना, तो पीछे अंदर कितनी बच जाएगी सर, अंदर एक तो रेजिडल वॉल्यूम तो हमेशा बची रहती है, तो मैं लिख सकता हूँ कि, अ, यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं, ठीक है, इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, साइड में कर देता हूँ, ठीक है। मैं अगर एफ आर सी की बात करूँ, इसने कहा कि नॉर्मल एक्सपायरेशन करने के बाद यानी कि टीवी को बाहर छोड़ने के बाद अंदर कितनी बची रहेगी, तो अंदर कौन कौन बचा रहेगा, एक तो रेजिडल वॉल्यूम बचा रहेगा, ठीक है, और कौन बचा रहेगा, और, और बचा रहेगा अपना ई आर वी, जिसको फोर्स लगा करके बाहर छोड़ते थे, जिसको फोर्स लगा करके बाहर एक्सपायर करते थे, वो भी तो बचा रहेगा, क्योंकि अभी फोर्स लगा के तो बाहर किया ही नहीं है, तो ई आर वी बचा रहेगा। और देखो ये रहा अपना, बस यही दो बचे रहेंगे, और कौन बचा रहेगा, यही दो बचे रहेंगे। ये देखो यहाँ पे लिख रखा है E R V plus R V अपनी एनसीईआरटी बुक के अंदर देखो, तो हमको एफ आर सी भी समझ में आ गया। उसके बाद अपने दे रखा है विटल कैपेसिटी, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आ जाता है, what is the vital capacity, the maximum volume of air a person can breathe in after a forced expiration, यानी कि फोर्सफुल एक्सपायरेशन करने के बाद, यानी कि एक तो टाइडल वॉल्यूम प्लस ईआरवी दोनों को बाहर छोड़ने के बाद वापस कितनी इंटेक कर सकता है, वापस कितनी इंटेक कर सकता है। एक तो टीवी को वापस इंटेक करेगा वो नॉर्मल इंस्पायरेशन के तहत, दूसरा एक्सपायरेशन जो इसने बाहर छोड़ा है इसको भी तो वापस अंदर लेगा, ठीक है। और, और इसके अलावा जो इंस्पायरेशन करता है, कौन सा इंस्पायर करता है, E R, I R V, inspiratory reserve volume, इसको भी तो वापस अंदर लेगा। तो ये क्या हो जाएगी, अपनी विटल कैपेसिटी हो जाएगी। उसके बाद टोटल लंग कैपेसिटी जो कि लास्ट है अपना टोटल लंग कैपेसिटी, इसको बड़ा करते हैं अपन आराम से, ठीक है। लास्ट में अपने पास बचता है total lung capacity, total volume of air accommodated in the, in the lungs at the end of forced inspiration. This includes RV, ERV और टीवी एंड और इसको आईआरवी। मतलब ये कहना चाह रहा है कि total volume of air in the lungs at the end of force inspiration, forceful inspiration करने के बाद कितनी अपने पास एयर बची रहेगी। फोर्सफुल इंस्पायरेशन के मतलब अपन आरवी तो इसके अंदर बची रहेगी, उसको भी गिनना है, प्लस ईआरवी जो कि फोर्सफुल अपन जो बाहर फेंकी थी अपन वापस अंदर लेंगे, और टीवी जो कि अंदर लेना ही है, और आईआरवी जो कि फोर्सफुल के अंदर अपन अंदर लेंगे। यानी इसको और क्या बोल सकते हैं, एक तो अपने विटल कैपेसिटी और रेजिडुअल वॉल्यूम भी इसको साथ में जोड़ के बोल सकते हैं, क्योंकि विटल कैपेसिटी के अंदर ये सारी चीज़ें आ चुकी थी। यानी फोर्सफुल क्या कहते हैं, एक्सपायरेशन करने के बाद वापस कितनी एयर को इंटेक कर सकते हैं वो प्लस रेजिडुअल वॉल्यूम को जोड़ देंगे तो अपनी क्या आ जाएगी, टोटल लंग की कैपेसिटी आ जाएगी। तो ये अपना आज का लेक्चर था। आपको जो भी डाउट हो आप वापस क्या कर सकते हैं, अपन पूछ सकते हैं। अगर मैं आपको वापस समझाऊं तो ये था अपना नॉर्मल इंस्पायरेशन, ठीक है, एक्सपायरेशन, नॉर्मल इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन, बाहर छोड़ना अंदर लेना, ये हो गया। आईआरवी क्या होता है आपको पता है कि फोर्सफुल इंटेक करना, एक्स ईआरवी फोर्सफुल फोर्स को एक्सपायरेशन करना, आरवी मतलब कि कितना भी फोर्स लगा लो इतनी एयर तो, इतनी एयर तो फेफड़ों में बची रहेगी। आईसी का मतलब inspiratory capacity, TV plus IRV दोनों मिलाकर क्या होगा, कैपेसिटी हो गई। ई आर ई सी यानी कि expiratory capacity, tidal volume plus ERV, capacity की बात हो रही है। एफआरसी यानी कि नॉर्मल, नॉर्मल एक्सपायरेशन के बाद कितनी आप वापस एयर को इंटेक, इंटेक कर सकते हैं। विटल कैपेसिटी आपको समझ में आया, और, अ, total lung capacity, vital plus, इनको आप र-, याद भी कर सकते हो। देखो टोटल लंग कैपेसिटी प्लस क्या होता है, vital capacity plus residual volume. चलिए ये सारी चीज़ें आपको आई होप कि अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। बहुत बहुत धन-, धन्यवाद। All the, all the best for your exam. Channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें ज़रूर। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।